नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P F P में। आज हम Dixon Technologies के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पर फिलहाल स्प्लिट देखने को मिला। बीस हज़ार का Share चार हज़ार की रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो बहुत लोग पूछ रहे हैं क्या यहां पर इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि इसका वैल्यूएशन बहुत ही चीप हो गया है। पीई रेशियो जो एक सौ अस्सी पर ट्रेड कर रहा था जब स्टॉक ट्वेंटी थाउजेंड का था, फिलहाल हमें चालीस पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो इतना चीप हो गया है तो क्या खरीदारी कर ले? अगर आप ये सोचकर खरीदारी कर रहे हैं तो आप टोटली गलत है, आपको यहाँ पर खरीदारी नहीं करनी चाहिए। एक बार कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए। स्प्लिट का मतलब है शेयर्स को डिवाइड किया जाता है। Dixon के केस में एक शेयर को पांच शेयर्स में बांटा गया, बीस हजार का था अब चार हजार का हो गया, आपको पांच शेयर मिल जाएंगे अगर आपके पास पहले एक शेयर था। तो ये कॉन्सेप्ट एक बार समझ लिया। उसके बाद प्राइस टू अर्निंग का कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। प्राइस टू अर्निंग्स का मतलब है, पी रेशियो का मतलब है price divided by earnings per share. तो हुआ यूं कि जितनी भी फाइनेंशियल एप्स है, फाइनेंशियल वेबसाइट है, वो थोड़ा टाइम लेती है, तुरंत ही अपडेट नहीं हो पाती। तो प्राइस में तो गिरावट आ गई, ट्वेंटी थाउजेंड का फोर थाउजेंड हो गया, लेकिन अर्निंग पर शेयर जो पहले सौ रुपए के आसपास था वो सेम रहा है, सौ रुपए का सौ रुपए ही रहा है। इसीलिए प्राइस टू अर्निंग रेशियो आपको चालीस दिखाई दे रहा है। लेकिन अब शेयर्स बढ़ गए हैं, शेयर्स पांच गुना हो गए हैं, तो ई पी एस को भी डिवाइड करना पड़ेगा, हंड्रेड डिवाइडेड बाय फाइव करना पड़ेगा। तो उसके हिसाब से कुछ ट्वेंटी के आसपास अर्निंग पर शेयर बनकर आता है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के आसपास बनकर आता है। तो इसके हिसाब से आपको पी रेशियो अभी भी एक सौ अस्सी ही दिखाई देगा। मनी कंट्रोल के ऐप पे मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया है। Dixon Technologies का पी रेशियो आप देख पाएंगे एक सौ अस्सी ही दिखाई दे रहा है, जो कि बीस हज़ार का शेयर था तब भी यही दिखाई दे रहा था। मनी कंट्रोल में कल मैंने चेक किया था तो इसका पी रेशियो यहाँ पर थर्टी सिक्स फोर्टी के आसपास चल रहा था, आज अपडेट हो चुका है। ई पी एस पहले कुछ हंड्रेड रुपीज के आसपास चल रहा था, जो कि ट्वेंटी थ्री हो चुका है। तो अगर आप ये समझ रहे हैं कि स्प्लिट हो गया, इसका वैल्यूएशन सुधर गया, तो ये बिल्कुल भी नहीं है। ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। सेम केस astral पॉलिटेक्निक में भी हुआ है, यहाँ पर भी बोनस देखने को मिला था, प्राइस में हमें गिरावट दिखाई दी। इसका पी रेशियो आपको हंड्रेड हंड्रेड पी रेशियो दिखाई दे रहा है, हंड्रेड एंड थ्री दिखाई दे रहा है, लेकिन एक्चुअल पी रेशियो इससे कहीं ज्यादा महंगा दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं मनी कंट्रोल के ऐप से जो मैंने स्क्रीनशॉट लिया है वहां पर इसका पीई रेशियो एक सौ बावन है। ये जो बोनस एडजस्टेड पीई रेशियो हमें दिखाई दे रहा है टिकर टेप पे, अभी भी ये एडजस्ट नहीं हुआ है। तो अगर आप ये गलती कर रहे हैं कि इसका पी रेशियो सुधर चुका है, वैल्यूएशन सुधर चुका है, तो ये आपकी गलती है। अगर आपको कोई यूट्यूबर या कोई भी टीवी चैनल पे आपको कोई बताता है कि ये शेयर खरीद लीजिए, इसका वैल्यूएशन सस्ता हो चुका है, तो दो बार सोचने के बाद ही आपको खरीदना चाहिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.